नमस्कार, hello and welcome to the Legal Observer. मेरा नाम है Manoj Rastogi और आप देख रहे हैं मेरा YouTube चैनल। आज इस वीडियो में हम बात करेंगे पश्चिम बंगाल के बहुचर्चित गवर्नर, राज्यपाल CV Anand Bose की, जो एक ज़माने में नौकरशाह हुआ करते थे, 77 बैच के आईएएस ऑफिसर हैं केरल काडर के। 2022 में इनको पश्चिम बंगाल का राज्यपाल नियुक्त किया गया मोदी सरकार द्वारा, और अपनी नियुक्ति के बाद से ही आनंद बोस पश्चिम बंगाल की सरकार, वहाँ की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी के साथ अपने टकराव को लेकर, अपने बिगड़ते रिश्तों को लेकर विवादों में लगातार राजभवन विवादों का केंद्र बना हुआ है, या यूँ कहिए राजभवन और मुख्यमंत्री पश्चिम बंगाल में जो सरकार है तृणमूल कांग्रेस की, उनके दोनों के बीच तलवारें खींची हुई हैं। आए दिन कोई ना कोई मामला आता रहता है, हालत यहाँ तक पहुँची हुई है, दोनों एक दूसरे के खिलाफ बयानबाजी तक पहुँचे हुए हैं। ममता बनर्जी यहाँ तक कह चुकी हैं कि मैं इनके साथ कोई मंच साझा नहीं करूँगी, मैं इनके साथ कोई कार्यक्रम नहीं करूँगी। राज्यपाल राज राजभवन जाने तक से भी कि मुख्यमंत्री ने इनकार कर दिया था। अब मामला जो है ये सुप्रीम कोर्ट पे पहुँच गया है। सुप्रीम कोर्ट में जो मामला पहुँचा है वो गवर्नर के अधिकारों की व्याख्या के लिए पहुँचा है, खास तौर पे उस संदर्भ में जब गवर्नर बोस पर राजभवन की ही एक जो डेली वेजेस एम्प्लॉय है, कॉन्ट्रैक्ट एम्प्लॉय है, एक महिला, उसने गंभीर यौन शोषण के आरोप लगाए हैं। महिला का कहना है कि अप्रैल के महीने में इसी साल आ, उनके साथ छेड़छाड़ की गई, गवर्नर ने उन्हें आपत्तिजनक तरीके से छुआ, उनके साथ अभद्रता की, उनका मोलेस्टेशन यानी कि सेक्सुअल एक्सप्लोइटेशन करने की कोशिश की, जिसको लेकर इस महिला ने पश्चिम बंगाल में पुलिस में अपनी रिपोर्ट दर्ज की। गवर्नर के साथ वहाँ के जो ओएसडी हैं उनके और दूसरे अधिकारियों का भी उसने नाम लिया। पुलिस ने उस मामला दर्ज करके उसको आगे भेजा, क्योंकि हमारे संविधान में जो धारा 361 है, 361 है, वो गवर्नर को, हेड ऑफ द स्टेट को, राष्ट्रपति को इम्यूनिटी देती है, संरक्षण देती है, किसी भी तरह की ब्लैंकेट संरक्षण है, किसी भी तरह की आपराधिक कार्रवाई गवर्नर के खिलाफ, यानी एफआईआर या कोई पुलिस मामला, उन्हें पुलिस गिरफ्तार नहीं कर सकती, मामला दर्ज नहीं कर सकती। उस इम्यूनिटी पर ही सवाल इस महिला ने किए हैं और मामला अब सुप्रीम कोर्ट के पास पहुंचा है, जहां इस महिला ने अपनी याचिका में सुप्रीम कोर्ट से गुजारिश की है कि वो इस बात की व्याख्या करे और उसको रिलीफ दे। उसमें यह सवाल भी उठाया गया है कि क्या यौन शोषण करना, क्या छेड़छाड़ करना महिलाओं के साथ गवर्नर की, किसी भी गवर्नर की ऑफिशियल ड्यूटी का हिस्सा माना जा सकता है। उन्होंने ये बात इसलिए कही है क्योंकि 361 के तहत जो गवर्नर को इम्यूनिटी मिली है वो ऑफिशियल एक्ट के दौरान है, क्योंकि जितने दिनों तक गवर्नर अपने पद पर रहेंगे उन पर आपराधिक कार्रवाई, एफआईआर ये नहीं की जा सकती।
हालांकि प्रावधान ये है इसमें कि सिविल मुकदमा यदि हो तो दो महीने के नोटिस के बाद वो किया जा सकता है। और गवर्नर जब अपने पद से रिटायर हो जाए, जब उनका कार्यकाल ख़त्म हो जाए, तब उन पर कोई भी मामला चलाया जा सकता है। तो महिला का यही कहना है कि क्या पीड़िता को न्याय पाने के लिए तब तक का इंतज़ार करना पड़ेगा कि जब गवर्नर साहब का कार्यकाल ख़त्म हो जाए तब उसे न्याय पाने के लिए पुलिस कार्रवाई की बात करनी पड़ेगी, क्योंकि उसकी जो मॉडेस्टी, जो उसकी मॉडेस्टी को वायलेट किया गया है, ब्रीच किया गया है, उसकी उसकी जो महिला होने के नाते जो उसकी गरिमा है उसको जो ठेस पहुंची है। हम असल में शब्दों का चयन बड़ा सोच समझ के कर रहे हैं क्योंकि गवर्नर से जुड़ा मामला है और आरोप है, इसलिए, वरना तो आरोप तो यौन शोषण के हैं। दूसरा कोई व्यक्ति होता तो इतनी देर में तो पुलिस उसको उठा करके अंदर कर चुकी होती, जमानत नहीं होती, सुनवाई नहीं होती। पर चूंकि मामला यहाँ गवर्नर जैसे पद पर बैठे व्यक्ति का है, संवैधानिक पद है, इसलिए ये बहस और ये व्याख्या बहुत ही महत्वपूर्ण होगी आज के संदर्भ में। तो दूसरा, इसी के साथ अभी जो दूसरा एक विवाद सीवी आनंद बोस के साथ जुड़ा हुआ है, जो राजनीतिक विरोध तो उनका लगातार हो ही रहा है, हर मामले में वो सरकार के खिलाफ बयान देते रहे, सरकार उन पर आरोप लगाती रही, उन्होंने वहाँ के बड़े वरिष्ठ पुलिस, पुलिस अधिकारियों को सस्पेंड करने का, ट्रांसफ़र करने का उन्होंने पत्र लिखा, लगातार वो ये बात कहते रहे सीवी आनंद बोस, और वो एक ऐसे टकराव के तौर पे देखा जा रहा है जिसको वैसे भी देश में गवर्नर के पद और निर्वाचित सरकारों के बीच, जिसमें ये आरोप विपक्ष के तमाम लोग लगाते रहे हैं कि भाजपा द्वारा, भारतीय जनता पार्टी द्वारा नियुक्त गवर्नर वो केंद्र सरकार के एजेंट के तौर पे काम करते हैं और वो जानबूझकर वहाँ ऐसी स्थितियाँ पैदा करते हैं कि जिससे अभद्र स्थिति पैदा होती है, एक ऐसी कानूनी स्थिति पैदा होती है, एम्बेरसमेंट की स्थिति पैदा होती है, संवैधानिक संकट पैदा होता है, जिसको बार बार सुप्रीम कोर्ट को उसमें दखल देना पड़ता है। सुप्रीम कोर्ट की जस्टिस नागरत्ना ने, आपको याद होगा, हमने भी अपने चैनल पर ये वीडियो की है और तमाम सारे चैनलों और अखबारों में ये बात आई थी, जब उन्होंने तमिलनाडु के गवर्नर के संदर्भ में ये बात कही थी कि जो गवर्नर है उन्हें अपने संवैधानिक पद की मर्यादा का, संविधान का, कानून का ख्याल रखना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट उनको सिखाए कानून क्या है, सुप्रीम कोर्ट उनको ये बताए कि संविधान के तहत उन्हें क्या करना है, तो बहुत शर्म की बात होगी। तो सीवी आनंद बोस ने जब उन पर ये आरोप लगे थे, आपको अगर ध्यान हो, हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी चुनाव प्रचार के दौरान दो मई और तीन मई के बीच की बात है, जब उनको पश्चिम बंगाल वो पहुंचे थे, रात उनको राजभवन में गुजारनी थी, रुकना था, उनका रात्रि विश्राम था। चुनाव प्रचार के सिलसिले में प्रधानमंत्री काफ़ी और अमित शाह ने काफ़ी बंगाल में यात्राएं की थी। ये वो दौर है जब भारतीय जनता पार्टी पूरे दावे कर रही थी कि इस बार बंगाल में पूरी तरीके से ममता बनर्जी और टीएमसी का वो पूरा सुपड़ा साफ कर देंगे, उनकी जड़ें उखड़ उखड़ जाएंगी और एक क्लीन स्वीप होने जा रहा है। प्रधानमंत्री ने बात कही थी एएनआई से कि हम वहाँ क्लीन स्वीप करने जा रहे हैं। एएनआई के Reporter को तो लगभग उन्होंने हड़का ही दिया था कि आप जरा अपने ग्राउंड Reporter से पता करिए, फुट सोल्जर से पता करिए, रिपोर्ट कहाँ से लाते हैं। उस Reporter की गलती गुस्ताखी इतनी सी थी कि उसने प्रधानमंत्री से ये जुर्रत कर ली थी कि साहब वहाँ कांटे की टक्कर है, और प्रधानमंत्री ने उसकी क्लास लगाई थी कि कहाँ से आप लोगों को ये खबरें मिलती है, कांटे की टक्कर है। अब कोई प्रधानमंत्री से कैसे पूछे कि जो रिजल्ट आए हैं उसने तो बता दिया कि कांटे की टक्कर ही नहीं थी। भारतीय जनता पार्टी की जो हालत थी, जिसको कुछ ही चुनिंदा अखबारों ने या मीडिया पब्लिकेशन ने या फिर इंडिपेंडेंट यूट्यूबर्स वगैरह ने बताया था, अदरवाइज बाकी तो एक तरफा बता रहे थे कि साहब भारतीय जनता पार्टी ऐसे जीत रही है, वैसे जीत रही है, सब हो जाएगा, ये हो जाएगा। तो उसी नैरेटिव में ये कहा जाता है कि हमारे जो गवर्नर साहब हैं, ये आरोप लगता है कथित तौर पर कि ये उस पूरे नैरेटिव को फ्यूल कर रहे थे, उसको एक तरीके से प्रोत्साहित कर रहे थे। उनकी जो सरकार के साथ जो उनका टकराव था वो रोज़ वहाँ पर इस तरह के हालात पैदा करता था, मीडिया में एक नेगेटिव परसेप्शन, एक नेगेटिव नैरेटिव बनाने की बात करता था, और वो उसके सैकड़ों आप दर्जनों उदाहरण देख सकते हैं। लगातार ऐसी चीज़ें होती रही हैं। गवर्नर साहब पर जब ये आरोप लगा तो उन्होंने इसको, इस, इन आरोपों को भी उसी राजनीतिक टकराव से जोड़ दिया और उन्होंने कहा कि ये एक मनगढ़ंत कहानी है, इसके पीछे इंजीनियर्ड सारी स्क्रिप्टेड, ये पूरी स्क्रिप्टेड है, ये सोची समझी तरीके से बनाई गई राज्य सरकार द्वारा, ममता बनर्जी द्वारा, उनके मंत्रियों द्वारा, राज्य पुलिस का इस्तेमाल करके गवर्नर को बदनाम करने के लिए, गवर्नर के पद के साथ जो जुड़ी हुई गरिमा है उसको खंडित करने के लिए सारी बातें उन्होंने cv anand bose जी ने कही थी अखबारों में। यहाँ तक कि हुआ, मतलब ऐसी स्थिति, हालांकि पश्चिम बंगाल में इससे पहले भी हुआ है, लेकिन ये हालत पहुंच गई थी cv anand bose के टाइम पे कि उन्होंने पुलिस के अंदर आने से मना कर दिया, मंत्रियों को एक्सेस नहीं है, मंत्री कह रहे हैं हम जाएंगे नहीं, हम इनके साथ मंच साझा नहीं करेंगे, महिला मंत्रियों ने कहा कि हम इनके गवर्नर के साथ कोई कार्यक्रम नहीं करेंगे, पुतले जलाए गए, प्रदर्शन किए गए राजभवन के बाद, पुलिस अधिकारियों को उसमें मोहरा बनाया गया, तबादले हुए, इतनी सारी चीज़ें हुई हैं कि कहना बताना मुश्किल है। ये हालत हो गई है। इसके पहले भी वेस्ट बंगाल में हमारे जो मौजूदा उपराष्ट्रपति हैं श्री जगदीप धनखड़, जब वो गवर्नर थे पश्चिम बंगाल के, तब उनके साथ भी ममता बनर्जी के रिश्ते बहुत ज़्यादा तनावपूर्ण थे, बहुत विवाद हुए, आरोप प्रत्यारोप, बयान, अखबारों की सुर्खियां, टकराव, कभी ये वो वापस कर रहे हैं, कभी वो वापस कर रहे हैं, तो ये सब आपको मालूम है। और ये बहस पूरी केंद्र और राज्यों के जो रिश्ते होने चाहिए डेमोक्रेटिक फेडरल स्ट्रक्चर में, जिसमें बिल्कुल साफ-साफ भूमिकाएं तय कर दी गई हैं, दायरे तय कर दिए गए हैं, और गवर्नर के पद की जो अधिकार है, गवर्नर के जो संविधान में जो उनको जिम्मेदारियाँ या दायित्व मिले हैं, उसमें वो कितना दखलंदाजी करेंगे एक निर्वाचित अधिकार सरकार के अधिकार क्षेत्र में, जब यूनिवर्सिटियों में अपॉइंटमेंट का मामला हो, जब दूसरे ऐसे जो विधा विधा वहाँ जो विधानसभा है, विधान परिषद है, जो वहाँ की विधायिका है, जो वहाँ की कार्यपालिका है, उसको जो काम करना है, उसमें जब गवर्नर दखलंदाजी करता है और चाहे वो बजट उससे जुड़े हुए मामले हों, अधिकारियों की नियुक्ति के मामले हों, और उसमें टकराव की हालत यहाँ तक पहुँची है कि कितने ही मामले सुप्रीम कोर्ट तक आए हुए हैं। लगभग हर विपक्ष शासित राज्य के गवर्नर और वहाँ जो निर्वाचित सरकार है उनके मामले आप देख लीजिए सुप्रीम कोर्ट में पड़े हैं, पूरी लिस्ट मौजूद है। पंजाब की आप देख लीजिए, वहाँ पर बनवारी लाल पुरोहित जो गवर्नर थे उनको रिज़ाइन करना पड़ा। ये जो अनिल मसीह वाला मामला था उससे ठीक पहले ये घटना हुई थी, उन्होंने फिर रिज़ाइन कर दिया। उसके ऊपर भी कई बात कही गई कि अमित शाह द्वारा उन पर दबाव डाला गया था, तत्कालीन गृह मंत्री। ऐसे वहाँ के अखबारों में, ऐसे वहाँ के मीडिया के जो संस्थान है उन्होंने रिपोर्ट किया था। और तमिलनाडु का तो आपको याद ही है स्टालिन वाले मामले में कि जब सुप्रीम कोर्ट को फिर बोलना पड़ा तब जाके उन मंत्री जी को शपथ दिलाई गई, जिसके लिए गवर्नर साहब ने कहा कि हम नहीं देंगे। कोई अधिकार गवर्नर को नहीं था। निर्वाचित सरकार अगर कह रही है, ये उसका प्रेरोगेटिव है कि वो अपने किस विधायक को मंत्री बनाना चाहती है, किसको नहीं बनाना चाहती है। बिल्कुल स्थिति स्पष्ट है कि यदि किसी विधायक पर कोई आपराधिक मामला दर्ज हो जाता है तो जब तक सजा ना हो तब तक वो दोषी नहीं माना जा सकता। जैसे आपने अभी देखा कि हेमंत सोरेन को जब पुलिस ने गिरफ्तार किया तो उससे पहले उन्होंने इस्तीफा दे दिया नैतिकता के आधार पर। दिल्ली में अरविंद केजरीवाल जी ने नहीं दिया, तो कोई नियम नहीं है, कोई कानून नहीं है कि इस्तीफा देना ही है, लेकिन एक, एक बनी हुई परंपरा है, उसके तहत हेमंत सोरेन ने दे दिया था इस्तीफा। फिर उनकी जगह चंपई सोरेन बने। जब अब उनको जमानत हाई कोर्ट से मिल गई झारखंड से, उसके एक 145 घंटे बाद वापस हेमंत सोरेन ने शपथ ले ली, उस पर कोई रोक नहीं है। अब वहाँ गवर्नर कहे जी मैं तो शपथ नहीं दिलाऊंगा क्योंकि आप अभी जमानत पर ही हैं, तो ऐसे कैसे चलेगा? जो संविधान में प्रावधान है वही तो होगा ना भाई, ये थोड़ी कि कुछ भी हो जाएगा। तो सवाल इस समय जो है जिसका फैसला सुप्रीम कोर्ट को करना है आज के लोकतंत्र के संदर्भ में, जब केंद्र सरकार और राज्य सरकारों के रिश्ते इस लेवल पे आ चुके हों कि राज्य सरकार आरोप लगाती है कि हमारे साथ भेदभाव होता है, हमें बजट नहीं दिया जा रहा है, हमें जो इस सहायता चाहिए, चाहे वो प्राकृतिक आपदा का मामला हो, चाहे वो दूसरे मामले हों, तो उसमें हमारा पैसा रिलीज़ नहीं किया जाता। वो जीएसटी और एसजीएसटी का जो मसला है उसको लेकर के आप देख लीजिए, लगभग हर ऐसे मामले में जहां केंद्र और सरकार को मिलजुल कर काम करना है, सामंजस्य जहां होना चाहिए, वहां इसी तरह के टकराव की खबरें हैं। और उसमें जो केंद्र बिंदु बनता है, जो फोकल पॉइंट बनता है, वो होता है गवर्नर। आपको महाराष्ट्र का तो मामला याद ही होगा, वहाँ उस समय जो तत्कालीन गवर्नर थे भगत सिंह कोश्यारी जी, जब ये शिंदे और उद्धव की शिवसेना वाला पूरा मामला था, तो उनकी भूमिका को लेकर जो सवाल उठाए गए और सुप्रीम कोर्ट की बात की टिप्पणी ने इस बात की तरफ संकेत किया कि गवर्नर का, यानी उस समय के जो तत्कालीन गवर्नर थे, उनका निर्णय राजनीति प्रेरित था, संविधान सम्मत नहीं था। इस तरह का इशारा, इस तरह का पूरा संकेत सुप्रीम कोर्ट की जो टिप्पणियां हैं, सुप्रीम कोर्ट की जो कार्रवाई थी, उससे मिलता है। तो अब ये जो आनंद बोस जी का मामला है, इसमें हालांकि बिल्कुल ये अलग है। यहाँ जो मामला है वो इस बात का है कि गवर्नर की इम्यूनिटी, गवर्नर को जो संरक्षण प्राप्त है आपराधिक कार्रवाई के ना होने का, जब तक गवर्नर अपने पद पर रहेंगे, राष्ट्रपति को भी है, तब तक उनके खिलाफ कोई एफआईआर नहीं हो सकती, कोई क्रिमिनल कार्रवाई नहीं हो सकती, पुलिस उनको गिरफ्तार नहीं कर सकती। तो सवाल इसमें यह है, जिसकी व्याख्या सुप्रीम कोर्ट को करनी है, कि क्या गवर्नर किसी भी अपराध से मुक्त है, चाहे वो मतलब इतना गंभीर बलात्कार जैसा या यौन शोषण जैसा अगर मामला है या और कोई वित्तीय अनियमितताओं का मामला है, तो क्या उसमें कोई कार्रवाई नहीं होगी? अगर राजभवन में कोई ऐसा कांड होता है, कोई ऐसी अपराध जैसी और उसके साक्ष्य पाए जाते हैं, क्या तब भी गवर्नर के ऊपर कोई कार्रवाई नहीं होगी? ये व्याख्या अब सुप्रीम कोर्ट को करनी है। और दूसरा, क्या गवर्नर के ऑफिस से जुड़े हुए जो लोग हैं, क्या गवर्नर के पास ये असीमित अधिकार है कि वो अपने ऑफिस से जुड़े हुए किसी व्यक्ति को भी ये कह सकता है? क्या गवर्नर को ये भी अधिकार है कि वो ये कह सकते हैं कि पुलिस गवर्नर राजभवन में नहीं आएगी? अगर कोई घटना होती है, आपने अखबारों में पढ़ा होगा, इवन राष्ट्रपति भवन के अंदर यौन शोषण की घटना आई थी, बड़ी शर्मनाक घटना थी। कई बार आपराधिक और भी हुए, क्योंकि दिल्ली के राष्ट्रपति राष्ट्रपति भवन में कितनी बड़ी तादाद में लोग रहते हैं, जो स्टाफ है और जो लोग राष्ट्रपति के परिसर में रहते हैं वो हज़ारों की संख्या है। तो आत्महत्या, यौन शोषण और दूसरी चोरी और दूसरे तरह के जो आपराधिक कृत्य हैं वो स्वाभाविक रूप से हुए भी हैं और उनके होने की संभावना रहती है। तो क्या पुलिस नहीं जाएगी? क्या गवर्नर अगर मना कर दे कि नहीं आप प्रेमाइसिस में नहीं घुसेंगे, तो क्या पुलिस को अधिकार नहीं है? अपराधी अगर जाके वहाँ छुप जाए तो क्या पुलिस छापा नहीं मार सकती? ये सारे सवाल, ये सारे प्रश्न एक तीन सौ इकसठ के अंदर जो लिखा है वो तो यही लिखा है कि उनको एब्सोल्यूट इम्यूनिटी है। अब ये जो महिला कह रही है, जो आरोप आरोप जिसने किया है, जो याचिका करता है, जिन्होंने आरोप लगाए हैं सीवी आनंद बोस पर, उनका कहना है कि उनको जो संविधान से अधिकार मिले हैं, व्यक्ति की स्वतंत्रता से जुड़े हुए, उनकी डिग्निटी से जुड़े हुए जो अधिकार उनको मिलते हैं एक महिला होने के नाते, एक नागरिक होने के नाते, उसका जो उल्लंघन हुआ है, उसका जो वायलेशन हुआ है, उसके तहत वो कहती है कि ऐसा नहीं है। उनका मानना है कि जो इम्यूनिटी है गवर्नर की, वो इससे कवर नहीं होती है, इस मामले में वो लागू नहीं होती है, इस मामले में उनको न्याय मिलना चाहिए। उनका कहना है कि उनका मखौल बन गया है, उनके ऊपर जब से ये घटना हुई है, मीडिया में, राजनीतिक हलकों में उनके चरित्र को लेकर, उनकी बात को लेकर वो एक ऐसी गॉसिप का वो बन चुकी हैं कि अब उनकी, उनका चरित्र हनन हो गया है, उनके, उनके साथ जो मानहानि की बात हो रही है, मॉरली वो ऐसा फील करती हैं कि उन्होंने कहा कि मेरे तो जीने तक की भी तमन्ना ख़त्म हो गई है कि मुझे एक ऐसा गॉसिप का वो बना दिया गया है। तो बात तो सच है कि उस महिला के साथ अगर हुई है जो घटना जो वो कह रही हैं तो उसका क्या हुआ होगा। और फिर ये बातें भी सामने आई, आरोप भी सामने आई आए कि उनके ऑफिस से जुड़े हुए लोग महिला पर अपना बयान बदलने के लिए दबाव डाल रहे थे, दूसरे अधिकारियों पर दबाव डाल रहे थे। तो ये तो अब जांच का विषय है, जांच हुई भी है। अब गवर्नर साहब और उससे जुड़े हुए जो लोग हैं उनका कहना है कि पुलिस टीएमसी के कंट्रोल में है और वो राजनीतिक तरीके से काम कर रही है, जैसा आरोप दिल्ली में आप पार्टी के लोग लगाते हैं अरविंद केजरीवाल के बारे में या झारखंड में हेमंत सोरेन के बारे में कि भाई वो हेमंत सोरेन के प्रति के जो ईडी सीबीआई है केंद्र सरकार के इशारे पे काम करती है। तो गवर्नर का कहना है कि पुलिस टीएमसी के साथ मिली भगत करके टीएमसी के इशारे पे, राज्य सरकार के इशारे पर उनके खिलाफ जानबूझकर ये मामले बना रही है जिससे उन्हें फंसाया जा सके अपना राजनीतिक मंसूबा पूरा करने के लिए। ये आ, मामला है जो अब सुप्रीम कोर्ट को जुलाई में निपटाना होगा। दूसरा जो इस मामले में एक और खबर है इससे इससे जुड़ी, वो ये है कि सीवी आनंद बोस साहब ने दो टीएमसी के जो विधायक हैं जो अभी उपचुनाव में जीते थे, चार जून को उनका नतीजा आ गया था, एक महीना पूरा उनको शपथ लेने के लिए इंतजार करना पड़ा और उसमें जो हालत थी, जो गतिरोध बना हुआ था, दोनों विधायकों को अनशन करना पड़ा, प्रदर्शन करना पड़ा, विरोध जताना पड़ा प्ले कार्ड लेकर के, क्योंकि राजभवन राजभवन और विधानसभा उसके बीच जो विधानसभा अध्यक्ष स्पीकर के बीच में जो गतिरोध बना हुआ था, क्योंकि गवर्नर साहब का कहना है कि वो दिलाएंगे शपथ, दोनों विधायकों ने कहा कि नहीं हम आपके यहाँ शपथ नहीं लेंगे, हम तो विधानसभा के अंदर स्पीकर के हाथों से शपथ लेंगे। तो इस मामले में जो गवर्नर cv Anand Bose हैं, उन्होंने जो डिप्टी स्पीकर है उनका नाम दिया कि वो शपथ दिलाएंगे। डिप्टी स्पीकर साहब ने कहा कि नहीं साहब, मैं स्पीकर साहब के होते हुए शपथ नहीं दिला सकता। उसके बाद विधानसभा में पाँच तारीख को इन दोनों विधायकों को शपथ दिलाई गई। एक महीना, अब उन विधायकों का कहना है कि हमारा कार्यकाल मात्र दो साल का है, क्योंकि उपचुनाव में जीते हैं। उनका कहना था कि हमारा एक एक दिन, हम जनता के नुमाइंदे हैं, जनता ने हमको चुनकर भेजा है, अगर हम जनता के काम ही ना कर सकें क्योंकि हमारी शपथ ही नहीं हुई है, तो विधायक के तौर पे जो उनको अधिकार मिलते हैं, विधायक के तौर पे जो उनको चीज़ें मिलती हैं, जो वो लिख सकते हैं विधानसभा में, दूसरी जो वो सारी चीज़ें उनको नहीं मिली।
तो उनका कहना है कि उस एक महीने का जो नुकसान है, जो नुकसान दरअसल उन मतदाताओं का है जिन मतदाताओं ने इनको चुना है, तो बात तो वाजिब दिखती है। अब इसका फैसला कैसे हो? लोकतंत्र में यदि ऐसे टकराव होंगे तो कैसे होगा? क्योंकि सबकी भूमिकाएं स्पष्ट हैं, लेकिन जब भूमिकाओं का अतिक्रमण हो तो क्या उससे बचने का कोई रास्ता नहीं है? क्या मतलब ये एक ऐसा डेडलॉक होगा कि गवर्नर है तो उनको कुछ भी करने का अधिकार है, वो कुछ भी कर सकते हैं, और सुप्रीम कोर्ट की जो मौखिक टिप्पणियां हैं उन टिप्पणियों के बाद क्या होगा? जो नुकसान अगर कोई संवैधानिक पद पर बैठा हुआ व्यक्ति अपने अधिकार का दुरुपयोग करता हुआ पाया जाए तो क्या लोकतंत्र में उसका कोई आ, उसकी सजा का या मुआवजे का या ऐसे किसी प्रावधान का, ऐसे किसी कदम का प्रावधान नहीं है कि जिससे पुनरावृत्ति ना हो सके, जिससे दोबारा कोई वो ना कर सके? क्योंकि ये जो पूरा डिज़ाइन, ये जो पूरा पैटर्न पूरे देश में विपक्ष शासित सरकारों में दिखाई दे रहा है, ये अकारण तो नहीं है ना, ये हवा में तो नहीं हो गया ना, ये तो नज़र आ रहा है ना, ये तो दिखाई दे रहा है, पहले से भी होते रहे हैं, लेकिन इस कदर नहीं पहुंची थी राजनीति नीचे जैसे अब पहुंच गई है। तो ये सवाल है हमारे न्यायपालिका, सर्वोच्च न्यायालय और चंद्रचूड़ जी के सामने कि वो इस स्थिति को स्पष्ट करें। तो बने रहिए लीगल ऑब्जर्वर के साथ। आप इस मुद्दे पर क्या सोचते हैं, हमें अपनी राय से अवगत कराएं, हमें बताएं। और हमारे चैनल को यदि आपने अभी तक सब्सक्राइब ना किया हो तो तुरंत सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियोस को शेयर करें, लाइक करें और बने रहें हमारे साथ। नमस्कार।